गाजिपूर जनपद में कुरोना वाइरस से संक्रमित मरीजों के मामले बढ़ने लगे हैं शनिवार को एक मरीज की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है अग गाजिपूर में चार मरीज संक्रमित हैं इन मरीजों का इलाज चिकिस्तकों की निगरानी में चल रहा है इन मरीजों के परिजनों के भी सैंपल जाज के लिए लिए गए हैं विभागी ये टीम संक्रमित मरीजों के संपर्क में आने वाले लोगों को चिन्हित करने में जुटी हुई है गाजिपुर को कोरोना वाइरस के संक्रमर से मुक्त करने के लिए जागुकता अभियान चलाए जा रहे हैं लेकिन लोग कोरोना संक्रमर के बचाव को लेकर एहतियात नहीं बरत रहे हैं कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रॉन को लेकर विभाग अलर्ट हो गया है दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों पर विभाग की और से गठित टीम नज़र रख रही है ऐसे लोगों को चिनित कर उनके सैंपल की जांच कराई जा रही है अब तक 11,9532 मरीजों के सैंपल की जांच की गई है जिसमें 10,86,117 मरीजों की रिपोर्ट निगेटिव आई है इसमें 21,656 संक्रमित मरीज मिले हैं जिसमें 21,319 मरीज अस्पताल से स्वस्त होकर वापस अपने घर पहुँच गए हैं जबकि 283 मरीजों का इलाज के दौरान मौत हो चुकी है जिला प्रतिरक्षन अधिकारी डॉक्टर उमेश कुमार ने बताया कि संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ने लगी है इससे बचाव के लिए शाशन की ओर से जारी गाइडलाइन का पालन करें लोगों को भी कुरोना संक्रमर से बचाव के लिए सलाह दें घरों से निकलने से पूर्व मास्क का प्रयोग करें वो बजारों में उच्चत दूरी का ख्यार रखें जिले में एक मरीज की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है संक्रमित मरीज के परिजनों का सैंपल जाँच के लिए लैब भीज दिया गया है इस मरीज के संपर्थ में आने वाले लोगों को भी चिनित कर सैंपल की जाँच कराई जाएगी ऐसी ही और भी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और कॉमेंट बाक्स में अपनी राय जरूर दें